नमस्ते, जय हिंद। नाउ देखिए, भारत 2047 तक green energy के फील्ड में आत्मनिर्भर होगा, खरबों रुपए की होगी बचत। जिस तरह से आप देखो, पूरी दुनिया इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के चपेट में है। जिस तेज़ी से हम अपने इंडस्ट्रियल और Economicdevelopment के गोल्स को पूरा करने के लिए नेचर को अंधाधुंध तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ज़मीन, नदियाँ, समंदर किसी को नहीं बख्श रहे, पूरी दुनिया रेस में लगी हुई है। प्रकृति भी इसका पलट कर जवाब दे रही है। नाम है ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज। भारत भी प्रकृति की इस मार से बचा हुआ नहीं है। देखिए, कहने को तो भारत ऐसा देश है जो प्रकृति को माँ कहकर उसकी पूजा करता है। हमने पेड़ पौधों को भगवान का दर्जा दिया है, मगर फिर भी आप देखो दुनिया में सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन भारत पैदा करता है। चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स के बाद भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा पॉल्यूटर है, जो हर साल लगभग ढाई हज़ार मिलियन टन से भी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। In the last ten years, India and China have recorded the highest emission growth rate, the report pointed out. China's emissions increased by 1.5% per year on average over the last 10 years, dominating the global trend, and India's emissions increased by 3.8% per year, while emissions decreased in the EU by 1.8% per year and in the US by 1.1% per year, it said. ऐसे में अगर हम 2047 तक green energy के फील्ड में सेल्फ सफिशिएंसी यानी आत्मनिर्भरता हासिल कर लेते हैं तो इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा भारत की जनता को होगा। नाउ देखिए, यहाँ पर हम green energy का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। Green energy असल में है क्या? देखिए, green energy वो एनर्जी होती है जो रिन्यूएबल और नेचुरल रिसोर्सेज से पैदा होती है, जैसे सूरज के ताप से, पानी से, हवा से, ज्वार से। इनसे जो एनर्जी पैदा होती है, इनसे environment को कोई नुकसान नहीं होता, साथ में ये कोई भी हानिकारक प्रदूषण नहीं छोड़ते। नाउ green energy से भारत की जनता को फ़ायदा कैसे होगा? देखिए, भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर और इंपोर्टर है कच्चे तेल का। भारत हर साल 85% कच्चा तेल इंपोर्ट करता है, जिसे बाद में लोकल रिफाइनरीज में भेजकर पेट्रोल और डीजल में कन्वर्ट किया जाता है, जिससे हमारे cars, motorcycles, trucks, buses, trains और शिप्स चलती हैं। नाउ पेट्रोल और डीजल से बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैलता है। अब देखिए, भारत अगर green energy का इस्तेमाल फुल स्केल में शुरू कर दे तो फिर हम अपनी गाड़ियाँ, बसें, मोटरसाइकिल, ट्रक और ट्रेन ये सब इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रोजन, बायोफ्यूल्स और हाइब्रिड से चलाएंगे, जिससे देश के environment और economy को फ़ायदा होगा। क्योंकि देखिए, अगर हम fossil fuels जैसे पेट्रोल, डीजल, कोयला, गैस इन पर से अपनी निर्भरता कम कर दें तो हम हर साल ढाई ट्रिलियन यूएस डॉलर्स तक की बचत कर सकते हैं, क्योंकि इससे हमारी जनता को बहुत ही किफ़ायती दामों पर एनर्जी उपलब्ध होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत वर्तमान में अपनी तेल और गैस की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बिलियंस में पैसा खर्च करके बाहर के देशों से इंपोर्ट करता है, जो कुछ नहीं बस देश के ट्रेड डेफिसिट को बढ़ा देता है। अभी पिछले छः महीने में भारत ने एक बिलियन यूएस डॉलर का पेट्रोलियम इंपोर्ट किया। नाउ भारत को जल्द से जल्द तेल, गैस, कोयला इन पर से निर्भरता कम करनी होगी, क्योंकि देखिए बात भारत की Energysecurity को लेकर भी है। आज भी भारत अपनी एनर्जी नीड्स को Middle East और russia से पूरा करता है और जिस तरह से हर साल भारत में पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, साथ में एनर्जी की डिमांड भी इंक्रीज हो रही है। नाउ ऐसे सिचुएशन में हमें green energy को बढ़ावा देना होगा। भारत सरकार इसी लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ रही है। हम इस वक्त दुनिया में एनर्जी के तीसरे सबसे बड़े कंज्यूमर हैं। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के मुताबिक 2050 तक ग्लोबल एनर्जी कंजम्पशन में भारत का शेयर डबल हो जाएगा। नाउ इसी सिचुएशन से उबरने के लिए और देश को ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत सरकार ने घरेलू उत्पाद इथेनॉल को ऑल्टरनेटिव फ्यूल के रूप में चुना है और 2025 तक हम 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट पूरा कर लेंगे। नाउ यहाँ पर हम इथेनॉल ब्लेंडिंग के बेसिक कॉन्सेप्ट को भी समझ लेते हैं। देखिए, इथेनॉल एक रिन्यूएबल बायोफ्यूल है जो मकई, गन्ना और गेहूं जैसे फसलों से उत्पन्न होता है। इथेनॉल ब्लेंडिंग में इथेनॉल को गैसोलीन के साथ मिक्स किया जाता है, जो गैसोलीन से चलने वाले वाहन में उपयोग किया जाने वाला ईंधन बनाता है और जिसका खर्चा पेट्रोल के खर्चे से आधा होता है। देखिए, इथेनॉल एक क्लीनर बर्निंग फ्यूल है जो कम कार्बन इमिशंस पैदा करता है। नाउ इथेनॉल को प्रमोट करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत के 11 शहरों में ई ट्वेंटी पेट्रोल यानी 20% इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल लॉन्च किया है। बेंगलुरु में इसी योजना को लेकर ग्रीन मोबिलिटी रैली भी हुई। In line with the ethanol blending road map, Prime Minister launched E twenty fuel at 84 retail outlets of oil marketing companies in 11 states. E twenty is a blend of 20% Ethanol with petrol. The government aims to achieve a complete 20% blending of ethanol by 2025 and HPCL and other oil marketing companies are setting up 2G 3G ethanol plants that will facilitate the progress. देखिए, सिंस ग्लोबली हम ब्राज़ील के बाद दूसरे सबसे बड़े शुगर केन प्रोड्यूसर देश हैं, ऐसे में हमारे पास एक स्पेशल एबिलिटी है जिससे हम शुगर केन और दूसरे फूड ग्रेन से ह्यूज अमाउंट में इथेनॉल बना सकते हैं। साथ में देखिए, इससे हमारे जो किसान भाई लोग हैं इनको भी बहुत फ़ायदा होगा। चूँकि इथेनॉल मकई, गन्ना और गेहूं से बनाया जाता है तो इनको भी अपनी फसलों को बेचने के लिए एक बड़ा मार्केट मिलेगा। सरकार इनसे फसल खरीदेगी जिससे इनकी अच्छी आमदनी होगी। नाउ सरकार की इस योजना को लेकर आप क्या सोचते हो, मैं जेन्युइनली आप सभी के ओपिनियंस जानना चाहूँगा। कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियंस लिखिए। Like always, I wish you all a very good health. जय हिंद।